Good morning friends, welcome to my YouTube channel gardening lessons तो friends आज हमारे garden में काफ़ी अच्छे जो English rose वो बने हुए है, pink color के आप लोग देख सकते हो friends ये जो season है, rose का season है तो आप भी अपने garden में rose लगाईए काफी permanent plant है और काफी अच्छा लगता है friends लेकिन आज का जो हमारा topic है वो salvia के plant के बारे में है तो आप लोग सभी जानते होंगे कि जो रैट कलर का यह प्लांट होता है, लेकिन, आजकल यह काफी सारे कलर में अवेलेबल हो गया है, वाइट, यलो कलर भी इसके जो है वह आजकल दिखने लग जाते है, उसके लटाबा फ्रेंट यह जो सालवया का प्लाइंट है, तरह के भी purchase कर सकते हो friends salvia में दो तरह की varieties आती है एक hardy salvia होता है जिसे हम summer में grow करते है मैंने अपनी कुछ परानी वीडियो में उसे दिखाया भी है हलांकि मैंने उस पर एक अलग से वीडियो तो नहीं बनाई है लेकिन friends आप लोग screen पर देख सकते होगी जो हाड़ी salvia का plant है इसकी फोटो है और यह काफी छोटच होता है लेकिन इसकी जो branches होती है वो काफी बड़ी होती है और यह जो friend है यह normal salvia है जो कि हमारे आपे winters में easily मिल जाता है किसी भी nursery पर 20-30 रुपए में friends और जब भी आप लोग nursery से प्लांट को लाए तो उस पर एक बार antifungal powder जो होता है वो ज़रूर spray कर दीजिए मैंने भी इस पर एक बार antifungal powder जो है वो spray कर दिया है उसके लावा friends जो भी पुराने full होते हैं अगर आप उन्हें हटा देते हो पुरानी branches को हटा देते हो जो सूख जाती है फूल स्पेंट हो जाते हैं तो उसके बाद इसमें से काफी सारी नई जो branches है side से वो निकलने लगती है आप लोग देख सकते हो तो friends अगर हम इसके soil की बात करें इसकी care की बात करें तो आप लोग इसे धूप में रख सकते हो इसके colors है वो काफी bright हो जाते हैं और इसमें काफी branches आना शुरू हो जाती है और इसे cow dung compost fertilizer के दौर आप दे सकते हो उसके अलावा friends ये जो आप देख रहे हो ये crysanthemum के plants है ये भी हमारे garden में काफी कल्या बना start हो गई है और कल्या bloom भी करने वाली है बहुत ही जल्दी friends तो ये जो plant है मैंने लर्सी से last year purchase किया था और summer में इसकी काफी देख बाल की जिससे कि ये plant जो है summer में बना रहे garden में और जलेना उसके अलावा friends उसकी काफी सारी जो cuttings है मैंने उससे भी काफी सारी जो plant है वो तयार किये है और अब उनमें भी कल्या जो है वो बनना शुरू हो गई है आप लोग देख सकते हो कि काफी सारी जो blooming है वो start होने वाली है तो December तक इसमें खुब सारे फूल है वो लग जाएंगे उसके अलावा friends ये जो आप देख रहे हो ये pumpkin का plant है जिसे मैंने जो वीडियो है मेरी पुरानी उसमें दिखाया था तो friends अब इसमें जो है वो fruits बनना शुरू हो गए है उसके अलावा friends आप देख सकते हो कि कितना अच्छा लग रहा है ये beautiful और उसके अलावा friends मैरी गोल्ड में भी जो मैंने October में और August में ग्रो किये थे उनमें ब्लूमिंग होना start हो गई है तो thank you friends बाइ-बाइ अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, share and subscribe my video thank you